तो सबसे पहले अपने जो है बंडे की सबजी बनाने के लिए याँ पे इसको बंडा बोला जाता है कि शायद ओल बोला जाता होगा तो मैंने याँ पे तरसों का तेल गर्म करने के लिए रखा है जो मैंने छोटे-छोटे पीसिस कट करके रखे हैं ना इनको हम फ्राइ जो है कट कर सकते हो से कोई बाउंडेशन नहीं कि इतने इतना कट होंगे मैंने थोड़ा चोटे-चोटे किए क्योंकि यह गलते बहुत देर में है तो ऑईल हमारा बहुत अच्छे से गर्म हो चुका है तो मैं थोड़ा-थोड़ा करके यह इन सब चीजों को मतलब इसको निकाल लेंगे दो बार में हो जाएगा मैंने आदा डाल लिया है तो यह देखिए कि इतने इच्छे से गोल्डन ब्राउन कलर के हलके हो गए हमारे जो बंडे के पीसे इनको हम निकाल लेते हैं अब किसी भी किशिन पेपर पर निकाल सकते हैं नापकिन पेपर पर निकाल स अच्छे से निकाल के दूसरा वाला हम जो है जो हमारा सेट बचाए उसको फ्राई कर लेते हैं फिर से बोलूंगी कि कटिंग की चोईस आप लोग पर डिपेंड है चले हम लोग दूसरा प्रेट भी अपना जो है प्राइक कर लेते हैं निकाल के रख लिया है और उसी कटखना में थोड़ा सा ओयल जादा था तो मैंने कम कर लिया है लगबभ होगा छे सी साथ टीजपून अइतने बंड़े मे इतने लग जाएगो यहां पे थोड़ा सा मेने एजवाइन मेती कि दाना लॉंग बड़ी लाइची ठोड़ा सा टुपड़ा जाइपर का है दो छोटी लाइची चोटी लाइची और दो छोटी-छोटी दालची को एड़ कर देते हैं इसी में मैं डालूंगी यह मेरे पास कुछ आठ से दस कलिया लग कनती है इन्हें मैं सावुती डाल लू चुका था चलिए यहां पर लसन भी अच्छे से हलका सा ब्राउन होने लगा है अब यहां पर मैंने तीन मेडियम साइज के प्यास को बारिक बारिक चौप कर लिया है एड़ कर देते हैं और बंडा मेरा जो है हाफ केजी की जितना वजन का था उससाफ से मैंने यहां पर त अच्छे से प्यास को हलका हलका ब्राउन करने तक बून लेते हैं चारव पांच मिनिट लग जाएगा मेरा मेडियम है मैंने भी कर लिया है देखिए से ब्राउन हो गया बस जलाना नहीं है हलका ब्राउन कर लेना है अब इसमें एड़ करूंगी कुछ सूखे और पिसेवे याँ पर एक चमश धनिया है थोड़ा से जब झालें अजम से थोड़ा सेظा ज़्जादा नमक अधा चमश मेरा कश्मेरी लालमेच पाउडर और एक तिहाई चमश छल्दी है तो यह सब डाल लेते हैं अच्छे से एकदम स्लो फ्लेम है तो मिक्स कर लेते हैं और फिर थोड़ा-थोड़ा पानी डालके इसके साथ भी हम पढ़िया से भून लेंगे चार-पांच मिनिट तर पहले अच्छे से मिक्स कर लेते हैं इसे फ्लेम एकदम लो रखिए जब भी सूके मसाले डाल रहे हूं और पानी तो रांत हुआहिट नहीं करना थो थोड़ा से श्लो कर लीजे और कुछ सेकंड भाद ही आप पान एट करें वरना मसाली जल जाएंगे थोड़ा-थोड़ा करके पानी एट करते जाते हैं और इसको भूनते जाते हैं बहुत जाधा जाधा नहीं बश 3-4 चमच की जितना चोटे वाले स्पून होते न अग伊श्पून और इसको अच्छे से भूनना है फ्लेम अभी भी लो है मेरा वीच वीच में लो मेडियम कर लेती हूं तो मसालों को अच्छे से भून लिया है मैंने साथ ही मैं आदा चमच चमच पाउडर और एक चमच की जितना कसूरी मेथी रालूंगी तो यहां पर देखिए मसाले अच्छे से भून गए अभी थोड़ा और भूनेंगे दो ती गुना जाधा बढ़ आता और खुश भी बहुत अच्छी आती है थोड़ा थोड़ा सूखने लगा है तो इसमें थोड़ा सा पानी एट करूंगी मैं दो तीन बार थोड़ा थोड़ा पानी एट कर चुकी हूं और बूनती जा रही हूं फ्लेम मेरा मीडियम है पहले लो थ अच्छी से मारा मसाला भून चुका है और ऐसा दर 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 मुझे चाहिए भी एकदम स्मूद ग्रेवी बाला नहीं चाहिए अभी अपना फ्राई कियोवा बंडा एट कर लेते हैं थोड़ा सा मिक्स कर लेते हैं बस दो मिनिट मेडियम फ्लेम पे इसको ऐसे ही मसालों क तो दो आपने अपने तेस्ट के अकॉरडिंग आपको जितनी ग्रेवी रखनी है बहुत जादा नहीं अच्छीा नहीं देती हूं ग्रेवी तो थोड़ा कम पानी जाले लेकिन मुझे थोड़ा सा ग्रेवी मुझे अच्छी चाहिए फिलाल मैं इसको एसे ही भुनने देते दो मिनिट बर अच्छे से भून लिया है मैंने जो है अपने सारे मसाले को सबजी को अब डालते हैं पानी तो मैं यहां बड़े बड़े ग्लास बर के दो ग्लास के लगबग पानी डालूंगी क्योंकि अभी यह अब्जॉब करेगा सारी चीजें और थोड़ा सा थिक भी है और अब इसको में 10-12 मिनिट मीडियम फ्लेम पर पकाऊंगी अब धककर भी पका सकते हैं आप इसको कुकर में भी बना सकते हैं चलिए फिर इसको वेट कर लेते हूं यह देखिए साथी हमारी बहुत ही डिलेशियस और बहुत ज़्यादा टेम्टिंग बंडे की रसे वा बहुत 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 बढ़ पर या यह ज़ गोई आप है और शॉर्ण को है भालाओव जिलेशियस और बहुत जर देले तो एख भालाओव